ये उपाय हो सकते हैं। मैं कार्यक्रम के आखिर में यही कहूंगा कि आखिर हमको इस सिद्धांत को समझना पड़ेगा कि क्या हमारे लिए देश जरूरी है या राजनीतिक दल जरूरी है। देश हमारा साध्य है, राजनीतिक दल हमारे साधन है, नेता हमारा साधन है, राजनीतिक दल और उसके द्वारा अंतिमतः देश हमारा साध्य है। बहुत बार किसके लिए क्या है ये जाने परखे बगैर समझे बगैर हम सोचते हैं और क्षेत्रीय भावनाओं के आधार पर, जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर और बहुत बार व्यक्तिगत पसंद के आधार पर हम नेता के फैन बनते हैं और वो नेता अपनी फैन की हवा में अपने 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 नाम को और अपने झंडे को तो चमकाता है, लेकिन देश का झंडा उसके एजेंडे में नहीं होता। इसलिए जिसके एजेंडे में देश का झंडा है वो व्यक्ति सामने आए, वो दल सामने आए जिस दल में लोकतंत्र हो, वो दल सामने आए जिसमें आम आदमी का प्रतिनिधित्व हो, वो केवल एक किसी व्यक्ति, परिवार या किसी एक के कहने पर चलने वाली private limited party ना हो। दुर्भाग्य है कि जम्मू कश्मीर से अगर हम शुरू करते हैं तो का हमें आ, हमारे देश के सबसे निचले हिस्से तक हम जब तमिलनाडु, केरला तक जाते हैं तब हमको कई राजनीतिक दल प्राइवेट लिमिटेड पार्टियों की तरह लगते हैं। उनके मुखिया उनके मालिक है और वहां पर चुनकर आने वाले विधायक या सांसद या कई बार तो उनके नीचे बनने वाले मुख्यमंत्री भी उनके नौकर। देश के लिए ये प्राइवेट लिमिटेड पार्टियां, ये थर्ड फ्रंट और इस गठजोड़ की राजनीति ये विकल्प नहीं हो सकती। इस बार देश को समझना होगा कि अब कोई प्रयोग करने की स्थिति में नहीं है। जब हम किसी ऐसे मोड़ पर वाहन चलाते हैं जहां पर एक्सीडेंट होने की सबसे ज्यादा संभावना होती है, तब हम कोई खतरा मोल नहीं लेते, सावधानी के साथ चलते हैं। देश भी ऐसे मोड़ पर खड़ा है जहां पर हमको कोई प्रयोग करने की संभावना नहीं है। किसी नए सिकिया के हाथ में हम गाड़ी का स्टीयरिंग नहीं दे सकते, क्योंकि ड्राइवर कैसा है इस पर निर्भर होता है कि वो कहां जाएगी। बहुत बार आप याद करके देखिए कि पूरी गाड़ी पियक्कड़ लोगों की है, डकैतों की है, उसमें चोर लुचक्के बैठे हैं, लेकिन कोई मजबूत गाड़ी चलाने वाला है तो गाड़ी सही जगह पर जाएगी। लेकिन कल्पना करिए कि पूरे गाड़ी में सज्जन बैठे हुए हैं, विचारक बैठे हैं, चिंतक बैठे हैं, साधु संत बैठे हैं, लेकिन कोई बेवकूफ अगर उस गाड़ी को चला रहा है या पियक्कड़ शराब पीकर गाड़ी को चला रहे तो गाड़ी में सारे सज्जन होने के बावजूद भी गाड़ी गलत हाथों में होने के कारण गलत जगह जाएगी, एक्सीडेंट होगा। इसलिए देश का नेता गाड़ी चलाने वाला कौन है यह भी जरूरी है। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।